शुगरवार को कनाटक विदानसभा में भारती जंता पार्टी के अल्पमत में हुए महां के महामहीम राजेपाल द्वारा भारती जंता पार्टी को सरकार बनाने का आमंतरन दिये जाने के बिरोध में नगर निगम के रानी लश्मवाई पार्ट में अध्दक्ष महानगर कुमार अगरेहरी के नेत्रिक में बिरोध परदर्शन किया गया। कॉंग्रेशियों ने नगार निगम के राने लश्मवाई पार्ग में जम कर बिरोध परदर्शन किया। उनका कहना है कि बहुमत वालेस कॉंग्रेस और जन्ता दलगडबंदन को नकार कर दरकिनार कर दिया गया। जो दर्शाता है कि ताना शाही अपनी चरम सीमा पर है। महानगर अद्धिक्ष ने कहा कि भारती जन्ता पार्टी अपने ताना शाही को दर्शा रहा है। सत्ता पर कबज़ा करने का कूचक्र हमेशा से रच्चती चली आई है। इसके पहले भी भारती जन्ता पार्टी ने गोवा, मनिपूर और मैगाले में यही कूचक्र रच कर अपनी सरकार बनाई थी। उनों ने कहा कि भारती जन्ता पार्टी निरंतर अंधन नर्पेक्ष ताकोतों का हत्सों साहित करने का अलुतांत्रिक तई का अपना कर सत्ता हंसें करने का किर्टे करती चली आ रही है। लिए प्रॉट्पार्टी नहीं चरैगी सोन्ये गादे जिन्दावात यह राई है। आगे हो लड़ा प्रॉटी हरी सर्कार बनाई चर्कार दीजुटेंगिहीं चरेगी प्लेजुटेंगिका सीज्दावाट। प्रॉटी नहीं चरेगी। यह जो आज केंदर में ख्मंडी सरकार बैठी हुए है, और जो करनाटक में जो लोगतंतर की सरेयाम हत्या हो रही है, उसके खिलाफ अमनों का ये प्रिदरशन है. आज का दिन दोक्तंत्र के लिए एक बहुत ही बेहत गमगीन दिन है इस तरह से कुछला जा रहा है सारे जो इंस्टिटूशन से उनको इस तरह से उनका दुरुप्योग हो रहा है उनका सम्मान चीना जा रहा है और बिल्कुल बलेटेंटली अपने पावर्स का मिस्यूज हो रहा है जहांपे कि अपनी अपनी सरकारों में अपने राज्यों में गवर्नर अपने बिठा के और उन गवर्नर द्वारा प्यमो आफिस द्वारा इस तरह से निर्देश दिये जा रहे हैं जिससे की इस तरीके की एक लोगतांत्रिक जो एक व्यवस्था बनी हुई है उसका पूरी तरह से उसको खतम करने की जो अंदेशा है इस सरकार का वो सपष्ट हो रहा है हम लोग का पूरा ये विरोध है कॉंग्रेस पार्टी इस समय सड़कों पे अंदोलन करेगी जोड तरीके से विरोध करते हैं हम जनता को जागरित करना चाहते हैं कि ये लोग जो आए हैं सत्ता में जो बड़े जूटे वादे करके लुभावने वादे करके सत्ता हत्या लिये हैं अब वो एक एक करके पूरे Samviddharam को नश्ट करने की तरफ प्रग्रसर हो रहे हैं जनता को साफधान करना है आगा करना है कि ऐसे लोगों किसे धरमित न हो ऐसे लोगों से दूर रहे और हम पूरे तरह से Congress party के सारे कारे करता यहां पर इखटा है सारे प्रदेशों में, सारे जिलों में ये कारेक्रम हो रहा है, ये लोग तंत्र बचाओ कांदोलन है, लोग तंत्र को हमको बचा के रखना है, जो एक सत्तर साल से हमारी समविधान की जो गरीमा बनी हुई है, उस समविधान की गरीमा को बनाए रखना है, और हम लोग को पू पूरी उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास हैं कि हम लोग कल करनाटक में अपनी सरकार बहुमत से बनाएंगे। पूरा विश्वास ही नहीं, पूरा विश्वास ही नहीं, पूरा विश्वास हैं कि हम लोग करनाटक में अपनी सरकार बनाएंगे। हम लोग आज इस धर्णने के माध्यम से महामहीम राष्वती भारा सरकार के मांग करते हैं, वो ये गट्टा करप्त में पर्तच रूप से हसे चेप करके, गट्टा के ही अंदर नहीं, बलको पूरे देश के अंदर लोक्तान्तिक मोलियों की रच्छा करें, और लोक्तान्तिक की इयों को मजबूत करने का था, निशित रूप के राजपाल जे जो 15 दिन का समय दियत पे बहुमत साबित करने के लिए भारती जनता पार्टी के सरकार को, उसको सुप्रीम पोर्टा फर्वत्ष नियाला ने निशित रूप से उनको लगा को कहीं ना कहीं ये नालोक कांक इसकित हो रहा है और सारे चीजे तत्थों को देखने के बाद सर्वत्ष नियाला ने अगर ये आदेश दिया है को कल तक चार बजे तक वो बहुमत सिद्ध करें और वो भी विधायक हैं उनको जो है पटल पे लिया के बहुमत सिद्ध करने का तो निशित रूप से इससे होता है को करनाटक के महामाहिम राजपाल दोरा जो भी कदम उठाया गया वो लोग तक भी हत्या करने के समान